Friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जापानीज लीग के मैच के बारे में, जो गाइस खेला जाए यहाँ से kashima antlers और consadole sapporo के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में इन दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे, कौन से प्लेयर ने कितना गोल किए हैं और कितना असिस्ट किए हैं। और गाइस बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो क्या रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड, और गाइस जो कौन से प्लेयर हैं जो कंसिस्टेंट गोल करते हैं इन दोनों टीमों की तरफ से, और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका dream11 पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हें आप अपनी स्मॉल लीग टीम में कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो कंप्लीट देखने के बाद और प्लेयर का कंप्लीट रिकॉर्ड देखने के बाद। तो गाइस सबसे पहले नजर डालते हैं इन दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल पर क्या है पोजीशन। तो गाइस फिलहाल हम आ चुके हैं जापानीज लीग की जो पॉइंट्स टेबल वहां पर। तो सबसे पहले नजर डालते हैं kashima antlers इस लीग में सेवन्थ पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें consadole sapporo इस लीग में इलेवंथ पोजीशन पर है। तो गाइस kashima antlers ने 19 मैच खेले हैं, जिनमें से 8 मैच तो इस टीम ने विन किए हैं और 5 मैच ड्रॉ भी खेले हैं और 6 मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। 29 गोल स्कोर किए हैं और 21 गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइस 19 मैच में 29 गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में 1.5 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने 19 मैच में 21 गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 1.1 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक दो मैच में 3 गोल पर मैच स्कोर करने का इसका एवरेज है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में 1 गोल पर मैच स्कोर कंसीड कर देती है। अब गाइस बात करें जो consadole sapporo है, इसने 17 मैच खेले हैं, जिनमें से 7 मैच तो इस टीम ने विन किए और 4 मैच ड्रॉ खेले हैं और 6 मैच इस टीम ने लॉस किए हैं और 25 गोल स्कोर किए हैं और 21 गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइस 17 मैच में 25 गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में 1.4 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने 17 मैच में 21 गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 1.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम 1 गोल पर मैच स्कोर करती है और 2 मैच में 3 गोल स्कोर भी कर देती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में 1 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखती है। तो गाइस दोनों टीमों का जो अटैक है प्रत्येक मैच में गोल स्कोर भी करता है और डिफेंसिव वाइज भी ये टीम कहीं ना कहीं एक गोल पर मैच स्कोर कंसीड भी करती है। तो किस टीम को हम अपनी dream11 team में एक फेवरेट टीम मान के चले इन दोनों टीमों में से फिलहाल के लिए? तो गाइस मैं फिलहाल के लिए यहाँ से kashima antlers को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैच इसी का होम ग्राउंड में है और जब kashima antlers अपना होम ग्राउंड में खेलती है तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है attacking wise plus defensive wise. तो इसलिए मैं यहाँ से kashima antlers को फेवरेट टीम मानते चलता हूँ। लेकिन गाइस जब बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो क्या परफॉर्मेंस रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस में, और वहां से क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में एक फेवरेट टीम होने वाली हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए dream11 पर। तो गाइस इन दोनों टीमों के बीच में आप यहाँ से देख सकते हो रिसेंटली मतलब पिछले 5 हेड टू हेड मैचेस हुए हैं, जिनमें से kashima antlers ने सिर्फ एक ही मैच विन किया, बल्कि दो मैच ड्रॉ भी खेले और दो मैच यहाँ से consadole sapporo ने विन किए और वन गोल पर मैच स्कोर किया है और वन ही गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। मतलब इन दोनों टीमों के बीच में ज़्यादा गोल स्कोर नहीं होते, बल्कि डिफेंसिव वाइज फुटबॉल खेला जाता है जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं। तो एक गोल स्कोर करने का एवरेज है, एक ही गोल कंसीड करने का एवरेज रहा है इन दोनों टीमों के बीच में। अब बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ था, तो यहाँ से मैच जीरो जीरो पर ड्रॉ हो गया, कंप्लीट हुआ, मतलब डिफेंसिव वाइज ना ही कोई गोल कंसीड किए गए और बल्कि अटैकिंग वाइज कोई गोल भी नहीं हुए। लेकिन उससे पिछले मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच में फिर से मैच हुआ और kashima antlers ने रिसेंटली थ्री जीरो से इस मैच को विन किया था। लेकिन उससे पिछले मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच में एक और मैच हुआ, टू टू से ड्रॉ हुआ, मतलब यहाँ पर आपको डिफेंसिव वाइज परफॉर्मेंस देखने को मिला और यहाँ पर अटैकिंग वाइज ड्रॉ देखने को मिला। लेकिन उससे पिछले मुकाबले दो मैच यहाँ से consadole sapporo ने इजीली टू जीरो और वन जीरो के साथ विन कर लिए थे। तो यहाँ से अगर देखा जाए तो ओवरऑल एक फेवरेट टीम के बारे में तो consadole sapporo मतलब kashima antlers एक फेवरेट टीम निकल कर आती है। क्यों? क्योंकि इसने रिसेंटली ये मैच खेले हैं और जो यहाँ से consadole sapporo ने ये मैच को विन किया वो काफ़ी मतलब पुराने मैच हैं दो, लेकिन रिसेंटली यहाँ से इन दोनों टीमों के बीच मैच हुआ और kashima antlers ने एक मैच तो विन किया है और एक मैच मतलब दो मैच इस टीम ने ड्रॉ खेले हैं। तो यहाँ से जो परफॉर्मेंस निकल कर आती है इन दोनों टीमों की, तो आप मान सकते हो कि यहाँ से फिफ्टी फिफ्टी रहा है। लेकिन गाइज अब बात करते हैं जो इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म उसका अकॉर्डिंग क्या परफॉर्मेंस चल रहा है फिलहाल के टाइम पर इन दोनों टीमों का। तो गाइज रिसेंटली kashima antlers ने छः मैच खेले हैं, जिनमें से तीन मैच तो इस टीम ने विन भी किए हैं और दो मैच ड्रॉ खेले हैं और एक ही मैच इस टीम ने लॉस किया है। 2.2 गोल पर मैच स्कोर किया है और 0.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। मतलब अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम दो गोल पर मैच स्कोर करते और डिफेंसिव वाइज तो ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। एक बेहतर टीम के सामने ही एक मैच में एक ही गोल कंसीड करने का एवरेज निकल कर आता है। अब बात करें जो पिछला मैच kashima antlers जीरो जीरो से मैच को ड्रॉ खेल कर आ रही है, तो यहाँ से पता चलता है कि इसका जो डिफेंसिव वाइज परफॉर्मेंस है वो कितना बेहतरीन है। लेकिन उससे पिछले मुकाबला वेगाल्ता संदेश के सामने इस टीम ने वन वन से ड्रॉ खेला, जो कि काफ़ी अच्छी टीम थी इसके अपोनेंट टीम, और उसके सामने से वन वन से ड्रॉ खेला, तो मान सकते हो कि एक अच्छा परफॉर्मेंस रहा। लेकिन उससे पिछले मुकाबले याकोहामा के सामने इसने एट वन से विन किया, लेकिन उससे पिछले मुकाबले फिर यहाँ से टू वन से विन किया और उससे पिछले मुकाबले फिर इस टीम ने वन जीरो से विन और फिर यहाँ से टू वन से कावासाकी का फ्रंट टेबल के सामने लॉस किया। और कावासाकी का फ्रंट टेबल इसलिए कि टॉप ऑफ द टेबल की टीम है, प्लस अटैकिंग वाइज काफ़ी बेहतरीन मतलब परफॉर्मेंस रहता है, लेकिन डिफेंसिव वाइज वो टीम गोल कंसीड नहीं करती। लेकिन kashima antlers ने उस टीम के खिलाफ भी एक गोल स्कोर किया था। तो यहाँ से पता चलता है कि इस टीम का जो अटैक है वो काफ़ी शानदार है और डिफेंसिव वाइज भी ये टीम अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है।
तो यहाँ से मतलब जो रिसेंटली परफॉर्मेंस इसका देखने को मिला वो काफ़ी अच्छा है। लेकिन अब बात करते हैं जो Consadole Sapporo है, जो उसका रिसेंट फॉर्म है उसके बारे में। तो गाइस Consadole Sapporo ने भी रिसेंटली छः मैच खेले हैं और चार मैच विन किए हैं और दो मैच ड्रॉ खेले हैं। अभी तक इस टीम ने लॉस नहीं किया, बल्कि 2.2 गोल पर मैच स्कोर किया और वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। अटैकिंग वाइज ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है क्योंकि पॉइंट टेबल पर 1.4 फिलहाल के टाइम पर 2.2, मतलब इसका अटैकिंग वाइज सुधार हुआ। और डिफेंसिव वाइज आप मान सकते हो कि वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड फिलहाल टाइम पर और पॉइंट टेबल पर 1.2 था। तो आप मान सकते हो अटैकिंग वाइज और डिफेंसिव वाइज जो दोनों टीमों का परफॉर्मेंस है रिसेंटली वो काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। लेकिन गाइस बात करें जो पिछला मैच Consadole Sapporo ओइटा थ्री नेट टू जीरो से विन करके आ रही है। उससे पिछले मुकाबले योकोहामा के सामने इसने वन थ्री वन से विन किया और फिर यहाँ से सोनी सेंडाई के सामने इसने फाइव थ्री से विन किया। लेकिन उससे पिछले मुकाबले फिर इस टीम ने वन वन से ड्रॉ खेला, फिर यहाँ से टू वन से विन किया और फिर इस टीम ने जीरो जीरो से मैच को ड्रॉ खेला। तो गाइस इस टीम ने चार मैच विन किए हैं विद हाई स्कोरिंग के साथ प्लस गोल कंसीड करके साथ। और फिर इस टीम ने दो मैच ड्रॉ खेले, एक तो डिफेंसिव वाइज ड्रॉ खेला और एक खेला इसने अटैकिंग वाइज ड्रॉ। तो इसका जो रिसेंट फॉर्म है वो भी काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है attacking wise plus defensive wise. तो गाइज अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए dream11 पर। तो गाइज सबसे पहले हमने इन दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल देखी, फिर इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस देखे और फिर इन दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म देखी, क्या चीज़ देखने को मिली इन तीनों चीज़ों को एक साथ मिलाने के बाद। ठीक है गाइस पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग तो ये दोनों टीमें प्रत्येक मैच में गोल स्कोर भी करती हैं और डिफेंसिव वाइज दोनों टीमों का गोल कंसीड भी किया जाता है। लेकिन हेड टू हेड में इन दोनों टीमों के बीच में जब भी खेलती हैं तो अटैकिंग वाइज एक गोल रहा है और एक ही गोल कंसीड करने का एवरेज रहा है। लेकिन रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग ये दोनों टीमें प्रत्येक मैच में दो गोल पर मैच स्कोर करती हैं और जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, बेहतर टीम के सामने ही वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड करती हैं। लेकिन दोनों टीमें आप मान सकते हो कि एवरेज टीम है, तो परफॉर्मेंस इस मैच में क्या हो सकता है इन दोनों टीमों का, मतलब इस मैच की प्रेडिक्शन क्या हो सकती है हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए dream11 पर। गाइस देखा जाए तो यहाँ से दोनों टीमों को जो अटैक है प्रत्येक मैच में दो गोल स्कोर करता, मतलब दो दो गोल, ऐसा तो नहीं है, लेकिन इनका जो डिफेंस है वो भी काफ़ी मजबूत है, जल्दी से गोल कंसीड नहीं करता। लेकिन इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन मुझे लगता है कि अगर यहाँ से kashima antlers इस मैच में एक गोल कर सकती है और एक ही गोल यहाँ से Consadole Sapporo कर सकती है, क्योंकि जो दोनों टीमों का जो डिफेंस है वो काफ़ी मजबूत है। मैं वन वन ड्रॉ भी बैक कर रहा हूँ, लेकिन याद रहे इस मैच में आपको जीरो जीरो का मैच देखने को भी मिल सकता है। क्यों? क्योंकि दोनों टीमों का जो डिफेंस है वो काफ़ी मजबूत रहा है फिलहाल के टाइम पर। तो मेरा जो स्कोर लाइन प्रेडिक्शन इस मैच में इन दोनों टीमों को एनालाइज करने के बाद वन वन का निकल कर आता है। तो वन वन का अकॉर्डिंग जो इस मैच में हमारी स्मॉल लीग टीम रहेगी dream11 पर, वो बनाने वाले हम dream11 पर। उससे पहले बात करते हैं इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पहले नजर डालते हैं kashima antlers के प्लेयर्स के बारे में, फिर बात करेंगे यहाँ से Consadole Sapporo के जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में, कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पहले नजर डालते हैं kashima antlers के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन ही नहीं किया तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के सबसे ऊपर वाले कमेंट में आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा और लिंक के माध्यम से आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना। क्यों? अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे ना तो बहुत सारे फेक चैनल है, अगर आप सर्च करके करोगे तो नहीं हो पाएगा। इसलिए आपसे बेस्ट तरीका ये है कि लिंक के जरिए और सबसे ऊपर वाले कमेंट के जरिए आप Telegram Channel को ज्वाइन करें ताकि आप उन सब फेक चैनल से बच सको। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की, प्लेयर वाइज कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पहले नजर डालते हैं kashima antlers के प्लेयर्स के बारे। तो गाइस kashima antlers की टीम तरफ से जो हाईएस्ट गोल टेकर फिलहाल के टाइम पर अयासे उडा, जिसने छः गोल किए हैं फिलहाल के टाइम पर, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा आपको अपनी ड्रीम इलेवन की टीम में। वहीं पर बात करते हैं मचीडा, जिसने चार गोल किए हैं और ये आपको डिफेंडर में दिखाई देगा और एक बेहतरीन चॉइस है एक लो स्कोरिंग मैच में कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन बनाने की। अब बात करते हैं जो third highest goal taker Shoma Doi, जो इस टीम की तरफ से चार गोल कर चुका है, लेकिन एक गोल इस टीम की तरफ से इसने सिर्फ इसी ने एक गोल पेनल्टी में किया, तो यहाँ से पता चलता है कि ये इस टीम की तरफ से फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी है। वहीं पर बात करते हैं जो फोर्थ हाईएस्ट गोल टेकर अराकी, और बाकी का आपके सामने सारा प्लेयर्स का रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट ले लेना, खुद की टीम बनाने में इन प्लेयर्स का रिकॉर्ड आपके लिए किफ़ायत रहेगा बेस्ट बेस्ट टीम बनाने के लिए। इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने यहाँ से आपके लिए टिक किए हुए हैं, तो यहाँ से आप इन चारों को तो पिक करके चलना ही चलना। अब बात करते हैं इस टीम तरफ जो हाईएस्ट असिस्ट कौन से प्लेयर निकाले, तो एक बार नजर डालते हैं इन प्लेयर्स के बारे में कौन से प्लेयर ने असिस्ट निकाले हैं। तो गाइज इस टीम की तरफ से जो हाईएस्ट असिस्ट टेकर अराकी है, जिसने चार गोल और चार असिस्ट भी किए हैं। अगर किसी को आपको वाइस कैप्टन के तौर में किसी अच्छे प्लेयर को बनाना तो यहाँ से अराकी भी एक बेस्ट वाइस कैप्टन की चॉइस की रहेगा। वहीं पर बात करते हैं नागोर, तो जिसने तीन असिस्ट किए और यहाँ सोमा डोई जिसने दो असिस्ट किए और बाकी का आपके सामने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और एक खुद की टीम बनाने में इन प्लेयर्स का रिकॉर्ड काफ़ी किफ़ायत रहेगा एक बेहतरीन team grand league plus small league team बनाने के लिए। लेकिन इवे राल्डो ये एक ऐसा प्लेयर है जो इस लीग में नहीं, इससे पिछली लीग में, मतलब इसलिए इससे पिछले सीजन में इस टीम की तरफ से सबसे ज़्यादा गोल करने वाला प्लेयर था। इसने कितने गोल किए थे? उन्नीस गोल किए थे उसने पिछले सीजन में, और फिलहाल के टाइम पर इसने एक गोल किया है और एक ही असिस्ट किया। ये एक ऐसा छुपा सटार है, मतलब बोलते हैं कि छुपा रुस्तम, जो आपके लिए पंत पिक साबित हो सकता है एक small league team plus grand league team में। और अगर इसकी पोजीशन बढ़िया रही ना तो मैं इसे अपनी टीम का कैप्टन भी दूंगा। Thank you या मतलब इसके बारे में। अब बात करते हैं असिस्ट, मतलब सॉरी, जो सेकंड टीम है consadole sapporo, जो उसके प्लेयर्स हैं उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितना असिस्ट निकाले, तो एक बार नजर डालते हैं consadole के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस consadole sapporo की टीम तरफ जो फिलहाल के टाइम पर highest goal taker Anderson Lopez, जिसने बारह गोल किए हैं, लेकिन इसका ड्रीम इलेवन पर सिलेक्शन वेरी लेस, और इस टीम की तरफ से फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी है और first choice highest goal taker भी है, तो इसको आप चाहे तो कैप्टन भी दे सकते हो। अब यहाँ से इसका सिलेक्शन मायने नहीं रखता रिकॉर्ड के मुताबिक, तो मैं इसको अपनी टीम में बिल्कुल पिक करके चलूँगा और वाइस कैप्टन भी दूंगा। अब बात करते हैं जो सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर कनेको, जिसने पाँच गोल किए इस टीम तरफ से, और ओगा शिवा जिसने दो गोल किए और यहाँ से बाकी का सारे प्लेयर्स का आपके सामने रिकॉर्ड, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने यहाँ से आपके लिए टिक किए हुए हैं, तो इन प्लेयर्स को तो आप पिक करके चलना ही चलना। अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं, तो एक बार नजर डालते हैं इस टीम तरफ प्लेयर्स के बारे। तो गाइज असिस्ट के मामले में यहाँ से ओगा शिवा जिसने गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट रहा है इस प्लेयर का, और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा फुकुमोरी जिसने दो असिस्ट किए हैं और एक गोल भी किया है, और यहाँ से सॉन्ग कृष्णा जिसने दो गोल किए हैं मतलब असिस्ट किए हैं, और बाकी का आपके सामने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड है, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। और अगर आपको ऐसा लगे कि इस मैच में कौन सा डबल सपोरो वन जीरो या टू जीरो का अकॉर्डिंग इस मैच को विन कर जाएगा, तो यहाँ से अगर किसी प्लेयर को captain plus vice captain defender से देना, तो यहाँ से आपके लिए ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, तो इसे कैप्टन वाइस कैप्टन भी दे सकते हो। इसका चांस रहता है असिस्ट करने का, और इंटरसेप्शन टेकल का भी पॉइंट आपके लिए काफ़ी बेहतरीन देने वाला है। अब बात करते हैं इस मैच में जो हमारी समोली टीम है वन वन prediction का अनुसार इस मैच में dream11 team, तो एक बार नज़र डालते हैं dream11 की टीम पर। तो गाइज आप अपने टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हो at the rate cricket pod. जैसे आप at the rate cricket pod search करोगे ना, तो हमारे चैनल पर आपको मतलब सात हज़ार नौ सौ तैंतालीस प्लस के सब्सक्राइबर देखने को मिलेंगे। इसी Telegram Channel को आपको ज्वाइन करना। बाकी यहाँ पर साढ़े नौ हज़ार प्लस के सब्सक्राइबर भी हैं, जो कि वो अपना है नहीं। इसलिए तो मैंने आपसे बोला कि इन सबसे बचने का सबसे बेस्ट तरीका वीडियो का लिंक सबसे ऊपर वाले कमेंट से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं जो हमारे चैनल की प्रत्येक पोस्ट रहती है उस पर कम से कम आपको वन थाउजेंड या टू थाउजेंड प्लस व्यूज़ देखने को मिलेंगे, और उसी Telegram Channel को आपको ज्वाइन करना है। यहाँ पर आपको जो फाइनल टीम रहेगी इस मैच की वो मिल जाएगी, जो प्लेयर की पोजीशन वाइज कौन सी प्लेयर, जैसे कि आपके लिए फॉर एग्जांपल ये पोजीशन है कि कौन सी प्लेयर कौन सी पोजीशन खेलेगा, उसका अकॉर्डिंग जो टीम रहेगी वो आपको dream11 पर मिल जाएगी। इस मैच में फिलहाल के लिए वन वन prediction के अनुसार जो इस मैच में टीम है हमारी dream11 की, तो एक बार नज़र डालते हैं dream11 की टीम पर। यहाँ पर आपको फाइनल टीम रहेगी, याद रहे तो जुड़ना ना भूलना। तो गाइस फिलहाल के लिए ये फिलहाल के लिए ये टीम बनाई है, उड़ा कैप्टन कैप्टन रखा है और वाइस कैप्टन मैंने यहाँ से एंडरसन लोपेज को रख के चले हैं। लेकिन आप यहाँ से क्या कर सकते हो ग्रैंड लीग में, यहाँ से उड़ा को मिस कर सकते हो यानी ड्रॉप कर सकते हो, और इवारलाडो को कैप्टन कर सकते हो, एंडर लोपेज को कैप्टन कर सकते हो, लेकिन कनेका को, अराकी को और यहाँ से मचीडा के यहाँ ने यहाँ पर आपके लिए मचीडा भी देखने को मिलेंगे। ये भी काफ़ी बेहतरीन चॉइस है। आप prediction आपने अच्छी तरह सुनी होगी, होप्स आपको इस वीडियो पसंद भी आई, मतलब ये वीडियो आपको पसंद भी आएगी prediction का अनुसार। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो खुद की ना small league plus grand league team जरूर बनाना दोनों टीमों की तरफ से। मतलब ये मैच एक ऐसा है जो रिवर्स भी जा सकता है, मैं इसका कंफर्म नहीं कह सकता कि भाई इस मैच का स्कोर लाइन prediction रे रहेगा, लेकिन हाँ मैच स्कोरिंग लो स्कोरिंग जाएगा ये कंफर्म है। तो आप ग्रैंड लीग जरूर ट्राई करें इस मैच में, कम से कम आप बीस और बजट के अनुसार, ऐसा नहीं कि आपके पास मतलब बजट में सिर्फ आपको ढाई से पाँच मतलब रुपए हैं और आप यूज कर रहे हो पूरे दो सौ ग्रैंड लीग में, ये गलत है। आपके पास नहीं है तो मतलब कम से कम बजट होना चाहिए आपको दो हज़ार का ग्रैंड लीग खेलने के लिए, तब आप ग्रैंड लीग खेल सकते हो, मतलब ग्यारह बारह टीम, वरना हाई जो हाई इन्वेस्टर रहते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट रहती है ग्रैंड लीग, क्योंकि अगर पैसा भैया नहीं भी आते तो कोई फ़ायदा नहीं, तो नुकसान ही होता है। तो ग्रैंड लीग में पैसा आने का हमेशा रिस्की, ऐसा नहीं कि रिस्की से ग्रैंड लीग विन करी जाएगी, नहीं, सेफ तरीके से जाओ अच्छी तरह से, लेकिन एनालाइज करो। उसको एनालाइज करने के बाद एक बेस्ट से बेस्ट टीम बनाओ और वही सेफ और रिस्की टीम बन जाएगी और उसी से आप ग्रैंड लीग विन करोगे। आपको पता होगा जो हमारी स्मॉल लीग टीम रहती है वो क्यों टॉप हंड्रेड टॉप टेन रैंक लाती है ग्रैंड लीग में, क्यों? क्योंकि जो बेस्ट प्लेयर रहते हैं ना उन सबको हम पिक कर लेते हैं। अब उनको चाहे तो सिलेक्शन लेस हो चाहे हाई हो। जैसे यहाँ से इवार्डो जो है एक ऐसा प्लेयर जो पिछले सीजन में हाई गोल टेकर गया, अगर इसको मैं फिलहाल के लिए कैप्टन भी कर दूँ, अगर इसकी पोजीशन बढ़िया भी आ जाए तो क्या आप बोलोगे कि भाई आपने ग्रैंड लीग टीम दी थी? नहीं, स्मॉल लीग ही टीम थी, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस तब हुआ जब इसकी प्रेडिक्शन के अनुसार इस टीम को बनाया गया। लेकिन जो इस टीम में चेंजिंग होगी वो आपको वीडियो मतलब हमारे Telegram Channel है जो वहाँ पर मिल जाएगी। इस मैच में जो भी फर्दर अपडेट रहेगी मतलब लाइनअप का अकॉर्डिंग वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। और हाँ, एक बात याद रहे, अगर आपको वीडियो वास्तव में पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना और अपने यार दोस्तों के लिए शेयर भी करना। मैं नहीं बोल रहा कि चैनल को शेयर करना, नहीं, वीडियो को शेयर करना जो फुटबॉल खेलते हैं और जो फुटबॉल में बहुत अच्छी तरह से लॉस कर चुके हैं, क्योंकि खुद की टीम बनाने में इस वीडियो का काफ़ी काफ़ी किफ़ायती रहेगा आपको, फ्रेंड्स को भी और आपके लिए भी। Thank you very much video complete देखने के लिए और आपका साथ रहने के लिए। और हाँ, खुद का ख्याल रखना है और बेल आइकन को हिट करना है और मुझे दुआ में याद भी रखना है। Thank you very much.